Hello friends, welcome to SSC maker. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जनरल अवेयरनेस के इंपॉर्टेंट टॉप ट्वेंटी एमसीक्यू डिटेल में डिस्कस करेंगे। यह जनरल अवेयरनेस की सीरीज़ का Part-174 है, जो कि आपके आने वाले railway NTPC, group D, SSC CGL, CHSL, MTS, bank और ऑल एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल है। ये क्वेश्चन हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं और बार बार रिपीट होते हैं। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। उससे पहले दोस्तों आज का थॉट जान लेते हैं। आज का थॉट है, we may encounter many defeats but we must not be defeated. दोस्तों इसका मतलब यह है कि हम कई हार का सामना कर सकते हैं लेकिन हमें पराजित नहीं किया जाना चाहिए। तो चलिए चलते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी गुफाओं की खुदाई राजा खारवेल द्वारा की गई थी? सॉरी दोस्तों, मिस्टेक हो गया, ये, ये है राजा खारवेल, करेक्ट कर लीजिएगा। तो दोस्तों वह की गई थी खंडगिरी गुफाओं की। दोस्तों कलिंग का जो चेदी वंश है, चेदी वंशीय शासक खारवेल प्राचीन भारतीय इतिहास के महानतम सम्राटों में से एक था और उड़ीसा प्रांत के भुवनेश्वर से तीन मील की दूरी पर खंडगिरी एवं उदयगिरी की गुफाएं जो है खारवेल द्वारा निर्मित कराई गई थी। और उदयगिरी पहाड़ियाँ की जो है हाथी गुम्फा से जो है उसका एक बिना तिथि का अभिलेख प्राप्त हुआ है और इसमें जो है खारवेल के बचपन, शिक्षा, राज्याभिषेक तथा राजा होने के बाद से तेरह वर्षों तक के शासनकाल की घटनाओं का क्रमबद्ध जो है विवरण दिया गया है। और दोस्तों ये जो अभिलेख है खारवेल का इतिहास जानने का एकमात्र स्रोत है और इसका जो है जैन धर्म के प्रति अत्यधिक झुकाव था। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गुप्त साम्राज्य के वास्तविक संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों उनका नाम है श्रीगुप्त। दोस्तों गुप्त वंश ने जो है दो सौ पचहत्तर से लेकर पाँच सौ पचास ईस्वी तक शासन किया था और इस वंश की स्थापना लगभग हुई थी दो सौ पचहत्तर ईस्वी में महाराज श्रीगुप्त द्वारा। दोस्तों किंतु क्या हुआ था, गुप्त वंश का जो प्रथम शक्तिशाली शासक था वह था दोस्तों चंद्रगुप्त प्रथम, जिसने जो है तीन सौ उन्नीस से लेकर तीन सौ पैंतीस ईस्वी तक शासन किया और इसने अपनी महत्ता सूचित करने के लिए अपने पूर्वजों के विपरीत महाराजाधिराज की उपाधि धारण की। याद रखिएगा दोस्तों। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो SSC MAKER को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गुप्त काल के दौरान चीन के किस यात्री ने भारत का भ्रमण किया था? तो दोस्तों उनका नाम है फायान। दोस्तों चीनी यात्री जो फायान है गुप्तवंशी शासक चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आया था और तीन सौ निन्यानवे से लेकर चौदह सौ 414 ईस्वी तक उसने जो है भारत के विभिन्न स्थलों की यात्रा की और फाह्यान दोस्तों जो है मध्य प्रदेश का वर्णन विस्तार पूर्वक करता है। इसे जो है ब्राह्मणों का देश बताया है और जहाँ के लोग जो है सुखी एवं समृद्ध थे। लोग मांस, मदिरा, प्याज, लहसुन इन सब का प्रयोग नहीं करते थे और उसके अनुसार जो है लोग क्रय विक्रय हेतु कौड़ियों का प्रयोग करते थे और वह कहीं भी सम्राट का नामोल्लेख नहीं करता। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पंच सिद्धांतिका व्रत संहिता और सांख्य सिद्धांत के लेखक कौन हैं? बताइए दोस्तों। तो दोस्तों उनका नाम है वराहमिहिर। दोस्तों पंच सिद्धांतिका जो है वृद्ध संहिता और वृद्ध जातक गुप्त काल में वराहमिहिर द्वारा रचित ग्रंथ हैं। पंच सिद्धांतिका जो है ज्योतिर्विद्या पर आधारित है और वहीं दोस्तों जो वृद्ध संहिता है ये संस्कृत में रचित एक विश्वकोश है। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्राचीन संस्कृत शब्दकोश कौन सा है? तो दोस्तों वह है अमरकोश। दोस्तों अमरकोश जो है संस्कृत के कोशों में अति लोकप्रिय और प्रसिद्ध है। इसे विश्व का पहला समांतर कोश कहा जाता है और इसके रचनाकार अमर सिंह बताए जाते हैं। अमर सिंह जो है दोस्तों चंद्रगुप्त द्वितीय के नवरत्नों में से एक थे और अमरकोश का जो वास्तविक नाम है अमर सिंह के अनुसार लिंगानुशासन है। दोस्तों अमरकोश जो है श्लोक रूप में रचित है। इसमें जो है तीन खंड, जो तीन कांड है यानी अध्याय हैं, स्वर्गदिगादम, भूर्वादिगादम और सामान्य दिगादम। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज्यामिति का जनक किसे कहा जाता है? तो दोस्तों वह कहलाता है यूक्लिड। दोस्तों ज्यामिति शब्द का जो मूल अर्थ है उसका मतलब होता है ज़मीन नापना। और दोस्तों मिस्र में जो है इसका विकास आरंभ हुआ था। यूक्लिड दोस्तों अलेक्जेंड्रिया के सरकारी स्कूल में गणित का अध्यापक था और यूक्लिड को जो है ज्यामिति का जनक कहा जाता है। उसने दोस्तों ज्यामिति के सभी ज्ञात तत्वों का संग्रह करके उन्हें सुव्यवस्थित किया। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस चालुक्य राजा ने कन्नौज के राजा हर्ष को पराजित किया था? तो दोस्तों वह थे पुलकेशिन द्वितीय। दोस्तों जिस समय चालुक्य राजा पुलकेशिन द्वितीय दक्षिणापथ में अपनी शक्ति का विस्तार कर रहा था, उसी समय उत्तरी भारत में हर्षवर्धन अनेक राजाओं को जीतकर अपनी अधीनता में करने में व्यस्त था और हर्ष की विजयों के फलस्वरूप जो है उसके राज्य की पश्चिमी सीमा नर्मदा नदी तक जा पहुंची और ऐसी स्थिति में दोनों नरेशों के बीच संघर्ष जो है अवश्य भावी हो गया और फलस्वरूप जो है हर्ष और पुलकेशिन द्वितीय के बीच नर्मदा नदी के तट पर युद्ध हुआ, जिसमें जो है हर्ष के पराजय हुई। याद रखिएगा दोस्तों। और दोस्तों ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप सभी जानते हैं sharing is the best way of learning, तो शेयर ज़रूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राजतरंगिणी द्वारा किन राज्यों के राजाओं का वर्णन किया गया है? तो दोस्तों वह है कश्मीर। दोस्तों कल्हण ने जो है राजतरंगिणी में कश्मीर का इतिहास लिखा है। राजतरंगिणी के लेखक जो है कल्हण के समय कश्मीर का शासक जयसिंह, जो कि 1128 से लेकर ग्यारह सौ चौवन तक इनका काल था और उसी के शासनकाल के दौरान 1148 से लेकर ग्यारह सौ उनचास में कल्हण ने अपनी महान कृति कौन सी थी वह? तो दोस्तों उसका नाम था राजतरंगिणी। इसको पूरा किया और राजतरंगिणी में जो है दोस्तों कुल आठ तरंग और आठ हज़ार श्लोक हैं। प्रथम तीन तरंगों में जो है अत्यंत प्राचीन काल का जो कश्मीर का परंपरागत इतिहास है वो शामिल है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तांत्रिक योगिनी पंथ का मूल स्थान किसे माना जाता है? तो दोस्तों वह है उड़ीसा। दोस्तों तांत्रिक योगिनी पंथ का जो मूल स्थान है वह है उड़ीसा, ठीक है, उड़ीसा को माना जाता है। जबकि दोस्तों जो मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश में तांत्रिक योगिनी जो पंथ है वहाँ का मंदिर स्थित है। और उड़ीसा में योगिनी संप्रदाय के अस्तित्व के लिए तांत्रिक प्रभावों का विशेष महत्व था। योगिनी संप्रदाय शक्ति, स्त्री जीवन, शक्ति की उपासना पर केंद्रित था और जादुई कर्मकांडों की क्षमता में इनका विश्वास था। योगिनी को जो है योगियों की पत्नियों के रूप में चिन्हित किया जाता है और वे भी अपने पुरुष साथियों की भांति विज्ञान में प्रवीणता और जादुई शक्तियां प्राप्त करने का योग्याभ्यास करती थीं। याद रखिएगा दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर बात हो रही है उड़ीसा की, तो इसकी कैपिटल, गवर्नर, सीएम, गठन, राजभाषा, ये सब आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भूटान में कूच बिहार के एक राजा संगलदीप द्वारा शासन या नियंत्रण कब किया गया था? तो दोस्तों वह हुआ था सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास। दोस्तों पौराणिक कथाओं एवं पुरातात्विक साक्ष्यों के आधार पर कहा जाता है कि सातवीं शताब्दी के दौरान कूच बिहार के राजा संगलदीप द्वारा जो है भूटान पर शासन एवं नियंत्रण किया गया था। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, साहित्य के प्रख्यात समर्थक राजा भोज किस वंश से जुड़े थे? तो दोस्तों वह रिलेटेड थे परमार से। दोस्तों साहित्य के प्रख्यात समर्थक राजा भोज परमार वंश के नौवें राजा थे और परमार वंशीय राजाओं ने जो है मालवा की राजधानी धारा नगरी यानी कि धार से जो है आठवीं शताब्दी से लेकर चौदहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध तक राज्य किया और राजा भोज जो है वाक्पति मुंज के छोटे भाई सिंधुराज का पुत्र था। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राजवंश दक्षिण भारत से संबंधित नहीं था? तो दोस्तों वह है पाल। दोस्तों सातवाहन, पांड्य और पल्लव राजवंश जो है दक्षिण भारत से संबंधित हैं, जबकि दोस्तों जो पाल वंश है उत्तर भारत का राजवंश है। पाल वंश का जो उद्भव है बंगाल में 750 ईस्वी से हुआ था और इस वंश ने जो है बिहार और बंगाल पर लगभग 750 से लेकर 1174 तक शासन किया। और इस वंश की जो स्थापना है किसने की थी बताइए? तो दोस्तों उनका नाम था गोपाल। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कामरूप का प्राचीन साम्राज्य राज्य किस राज्य में मौजूद था? तो दोस्तों वह है असम। दोस्तों कामरूप असम जो है राज्य का प्राचीन नाम है और प्राचीन समय में असम राज्य जो है प्राग ज्योतिष अर्थात पूर्वी ज्योतिष का स्थान कहलाता था। और कामरूप राज्य का सबसे प्राचीन उल्लेख जो है समुद्र समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति में मिलता है। इसमें कामरूप का विवरण जो है ऐसे सीमावर्ती देश के रूप में मिलता है जो गुप्त साम्राज्य के अधीन एक मित्र राज्य था। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूर्व चोल राजाओं में से किसे सबसे महान माना जाता है? तो दोस्तों वह है करिकाल। दोस्तों करिकाल जो है प्रारंभिक चोल शासक शासकों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण शासक था और इसने लगभग 190 ईस्वी तक शासन किया। उसके शासनकाल में पांड्य साम्राज्य जो है दोस्तों और चेर साम्राज्य, इनके शासक महत्वहीन हो गए थे। और संगम साहित्य के अनुसार जो है कारिकाल ने कावेरी नदी के मुहाने पर पुहार पतन यानी कावेरी पत्तनम की स्थापना की थी और करिकाल जो है सात स्वरों का ज्ञाता और वैदिक धर्म का अनुयायी था। याद रखिएगा दोस्तों। और दोस्तों ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस और क्वेश्चन के लिए SSC MAKER को आप अपने दोस्तों के साथ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हर सोशल साइट्स पेज पे कीजिए ताकि आपके साथ साथ दूसरों की भी हेल्प हो सके, तो दूसरों की भी हेल्प कीजिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन से चोल राजा ने मालद्वीप के द्वीपों पर दरियाई विजय पाई थी? तो दोस्तों वह है राजा राज। दोस्तों राजराज प्रथम जो है नौ सौ पचासी से लेकर एक हज़ार पंद्रह ईस्वी तक इनका काल था और अरिमो विलिर्मम में जो है परांतक द्वितीय का पुत्र और उत्तराधिकारी परांतक द्वितीय के बाद चोल राजवंश के सिंहासन पर बैठा था। ठीक है, और राजराज ने जो है दक्षिण में केरल, पांडे तथा सिंगल राजाओं जो है इनके विरुद्ध अभियान किया और अपने शासन के अंत में राजराज ने जो है मालदीव को जीतकर अपने राज्य में मिला लिया और इस द्वीप की जो विजय है अपने अपनी शक्तिशाली नौसेना की सहायता से की थी उसने। किसने? राजराज प्रथम ने। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, श्रीलंकन राष्ट्र की पहली राजधानी कौन सी थी? तो दोस्तों वह है अनुराधापुरा। दोस्तों सिंगल जो है यानी श्रीलंका, इसकी पहली राजधानी अनुराधापुरा थी, जिसे राजराज प्रथम और सिंगल नरेश महिंद पंचम के बीच हुए युद्ध में सिंगल नरेश के पराजित हो जाने पर चोल सेना ने अनुराधापुर को जो है ध्वस्त कर दिया था और सिंगल द्वीप के उत्तरी भाग पर राजराज का अधिकार हो गया। और सिंगल पर अधिकार करने के बाद राजराज ने जो है वहाँ पर अपना एक प्रांत स्थापित किया। चोलों के अनुराधापुर के स्थान पर, ठीक है, चोलों ने जो है अनुराधापुर के स्थान पर पोल्लनरव उसको जो है अपनी राजधानी बनाई और इसका नाम जो है जन्नाथ मंगलम रख दिया। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध वृद्धेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो दोस्तों वह स्थित है तमिलनाडु में। दोस्तों वृद्धेश्वर मंदिर जो है विश्व के प्रमुख ग्रेनाइट मंदिरों में से एक है और ये मंदिर जो है तमिलनाडु के तंजावुर जिले में स्थित प्रसिद्ध हिंदू मंदिर है। दोस्तों वृद्धेश्वर मंदिर जो है इसका निर्माण राजराज प्रथम के काल में हुआ था और यह मंदिर जो है द्रविड़ शैली का सर्वोत्तम नमूना माना जा सकता है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राजा ने गंगे कोण चोलपुरम मंदिर का निर्माण किया था? तो दोस्तों उनका नाम है राजेंद्र चोल प्रथम। दोस्तों राजराज प्रथम की मृत्यु के बाद उसका योग्यतम पुत्र जिनका नाम था राजेंद्र, ठीक है, राजेंद्र प्रथम सम्राट बना और 1017 ईस्वी में उसने संपूर्ण सिंगल द्वीप यानी श्रीलंका को जीत लिया और वहाँ पर जो है वह सिंगल राजा महेंद्र पंचम को बंदी बनाकर चोल राज्य में लाया। उसने दोस्तों जो है पवित्र गंगा पवित्र गंगा जल लाने के उद्देश्य से उत्तरी पूर्वी भारत यानी गंगा घाटी पर आक्रमण किया और पाल शासक जो थे महिपाल, ठीक है, इनको पराजित किया और इस विजय के उपलक्ष्य में उसने गंगे कोंड की उपाधि धारण की और फिर जो है गंगे कोंड चोलपुरम नामक नई राजधानी की स्थापना की और यहाँ पर उसने जो है चोल गंगम नामक जो है तालाब खुदवाया था। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चोल राजवंश के अंतिम शासक कौन थे? तो दोस्तों उनका नाम है राजेंद्र चोल तृतीय। दोस्तों राजेंद्र चोल तृतीय जो है चोल वंश का अंतिम शासक था। उसने चोल शक्ति का पुनरुद्धार करने का प्रयास किया और उसने पांडवों पर आक्रमण कर सुंदर पांड्य द्वितीय को पराजित किया। परंतु दोस्तों चालुक्य नरेश सोमेश्वर जो तृतीय थे इन्होंने पांडवों का साथ दिया, जिससे राजेंद्र के जो प्रयास थे सफल ना हो सके और बारह सौ उनासी ईस्वी में जो है उसे पांड्य शासक कुलशेखर के हाथों पुनः पराजित होना पड़ा और इसके साथ ही चोल राज्य और उसका जो शासन था उसका अंत हो गया था। पांड्य नरेश कुलशेखर समस्त जो है दोस्तों चोल मंडल का सार्वभौम शासक बन बैठा। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
हमारा लास्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहले के चेर वंश ने किन राज्यों पर शासन किया था? तो दोस्तों वह है तमिलनाडु और केरल। दोस्तों चेर राज्य जो है आधुनिक केरल प्रांत में स्थित था, जिसके अंतर्गत त्रावणकोर, कोचीन तथा मालाबार इनका जो कुछ भाग है सम्मिलित था। और चोल राज्य के समान यह भी एक प्राचीन तमिल राज्य था। चेरों का जो राजकीय चिन्ह है धनुष था और चेर शासकों के समय जो है मुजिरिस को प्रमुख बंदरगाह बनाया गया था। याद रखिएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये थे जनरल अवेयरनेस के important top twenty MCQ most important questions. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटिव ग्रुप में शेयर ज़रूर करें और SSC MAKER को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much दोस्तों।